जी।
नमस्कार, रागगिरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है। हम देश के जाने माने बांसुरी वादक Pravin Godkhindi जी से बातचीत कर रहे हैं। कल हमने उनसे बातचीत में उनके बचपन, उनकी शुरुआती तालीम के बारे में बात की, उनके पिता और उनके गुरु के बारे में बात की, और कल हमने ये वायदा किया था कि आज बात करेंगे कि वो बचपन में क्या सुनते थे। और ये बहुत जरूरी सवाल इस लिहाज से हो जाता है जो कलाकार सुन रहे हैं इस इंटरव्यू को, उनके लिए। तो प्रवीण जी, पुनः एक बार स्वागत करते हुए उसी सवाल पे आता हूं कि बचपन में आप क्या सुनते थे, आप किन कलाकारों को सुनते थे? पिछली हिस्से में आप Pannalal Ghosh बाबू की बात कर रहे थे और भारतीय, भारतीय बांसुरी में निसंदेह उनका बहुत ही बड़ा योगदान है, लेकिन उसके अलावा किन कलाकारों को आपने सुना बचपन में, पिता, गुरु और पन्नालाल जी के अलावा?
आ, बचपन में देखिए, अ, क्योंकि पि-, पिताजी किराना घराने के, अ, अ, बहुत बड़े एक, अ, शौकीन थे, वो खुद भी किराना घराना के गायकी से बहुत प्रभावित रहे थे और खुद भी वो गाते भी थे किराना घराने के शैली से। तो भीमसेन जी का मैं बहुत बड़ा फ़ैन था। Pt Bhimsen Joshi जी के हर, हर रिकॉर्डिंग और हर और प्रोग्राम उनके जहाँ पे भी होते थे। हम, मे, मेरी पैदाइश धारवाड़ की है, कर्नाटक, और जहाँ से वो भी बिलोंग करते हैं गदग से। इनफैक्ट मेरी माँ, अ, गदग की है, जहाँ भीमसेन जी के, अ, भीमसेन जी भी वहाँ रह, रहे थे। तो, अ, उनकी गायकी से बहुत ही प्रभावित मैं रहा हूँ और उनकी गायकी को बांसुरी बजाने की कोशिश मैं हमेशा से करता रहा हूँ। तो राग को गायकी अंग से जब हम कहते हैं कि हम गायकी अंग से बजाना चाहते हैं, तो मैं पिताजी की कोशिश भी थी और मेरी भी कोशिश यही है कि किराना घराने और भीमसेन जी की स्टाइल में उसको प्रेजेंट करें, बांसुरी में गाया जाए, यही हमारी कोशिश रही है। तो उनके, उन, उन, उनका गाना मैं ह-, ब-, सारे ही रिकॉर्डिंग उनके जितने भी अवेलेबल थे वो मैं सुन, सुना करता था। और पिताजी Akashvani में ही थे, तो उनको, अ, एलपी वगैरह सब पहले मिल जाती थी कि नया जो भी एचएमवी का रिलीज़ हुआ है अभी पंडित जी का, तो हम लोग सुनते थे। और दिल्ली में हम लोग कु-, कुछ साल रहे, तो दिल्ली में उनका आना जाना बहुत होता था पंडित जी का, तो आगे बैठ के उनके गाने सुनते थे और फरमाइश करते थे। और पिताजी के साथ उनके, उनके निकट संबंध भी थे, पिताजी ने उनके साथ हारमोनियम भी संगत किया था। तो मैं, मेरे, मैं उन, और उन्होंने फा-, काफ़ी साल बाद फिर मेरा बांसुरी सुन के पिताजी को और मुझे सवाई गंधर्व में उन्होंने बुलाया कि आप बजाइए। तो ये सब बैकग्राउंड है जहाँ तक गायकी अंग की जो हमारी बांसुरी वादक। उसके अलावा ऑफ कोर्स पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी को मैंने काफ़ी दफ़ा लाइव सुना और सारे उनके रिकॉर्डिंग्स में सुनता था, तो उनके टेक्निक से भी मैं प्रभावित हुआ हूँ। अगर कोई बांसुरी वादक आज ये कहता है कि हरि जी के बांसुरी से मैं प्रभावित नहीं हुआ, तो वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि उन, उन, उन्होंने इतना सब कुछ बांसुरी पे उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, इतना, उसका स्तर इतना उ-, ल-, ऊपर ले गए कि पूरे विश्व में जितने भी बैम्बू फ्लूट बजाने वाले हैं सबको हरि जी की बांसुरी पसंद है, उनको वो एमुलेट करते हैं, उसको फॉलो करते हैं। तो मैं भी उन, उनका मैंने फॉलो किया उनके स्टाइल को। लेकिन मेरे साथ ये था कि क्योंकि पिताजी का एक आ, आ, अलग थिंकिंग था राग को बजाने का, गायकी मतलब पूरी तरह गायकी, गायकी अंग के गमक, गायकी अंग के मींड, गायकी अंग के तान, गायकी अंग के बंदिश, तो सब कुछ गायकी अंग होना चाहिए। ये पिताजी की सोच थी। तो इसीलिए मैंने फिर ठान लिया कि मैं, क्योंकि मैं दोनों ही स्टाइल से मैं इम्प्रेस था, ये tantrakari अंग जो हरि जी ने पॉपुलर किया था, जिसमें लयकारी थी, जिसमें तबला के साथ जुगलबंदी होती है और जिसमें अनवट राग और विशेष तालों में जैसे नौ मात्रे के ताल में और ऐसे सब कुछ कंपोजिशंस और झाला बजाना, स्टेकेटो, तुत्कार, टेक्निकली वो बहुत आगे ले गए थे हरि जी। तो उससे भी मैं प्रभावित था और उसको भी मैंने कोशिश किया अपनी तरफ से कि वो सब टेक्निक्स मैं कर पाऊँ। तो तो इसीलिए मैंने फाइनली क्या किया कि कुछ राग जो जैसे अभी मैंने शुद्ध कल्याण बजाया, शुद्ध कल्याण हुआ, मारवा हुई, दरबारी कानड़ा, मियाँ की मल्हार, ऐसे जो बड़े राग हैं जिसको हम लोग कहते हैं कि घन घन राग जिसको बोलते हैं, जिसके मायने बहुत ज़्यादा हैं और जिसके लिए, जिसको बजाने के लिए पांडित्य की ज़रूरत होती है और सुर को समझने की ज़रूरत होती है। तो वो राग मैं पूरी तरह गायकी अंग से बजाता हूँ, झुमरा, विलंबित झुमरा में या विलंबित एक ताल में और ऐसे। लेकिन कुछ और जो राग हैं जिसमें जैसे कलावती है, रागेश्वरी है, बागेश्वरी है, ये ऐसे राग जिस जिसमें हम लोग अपने इंस्ट्रूमेंट की टेक्निक्स को और हमारी मास्टरी को बांसुरी के ऊपर, हम हमारी तुत्कार को, हमारी सांस की जो काबिलियत है उसको दिखाने की, और तबले के साथ जो हमारे सवाल जवाब सब चलते हैं और जिस जिसमें चंचलता होती है जिस जि, जिन रागों में, उनको मैं tantrakari अंग से बजाता हूँ।
बिल्कुल।
तो ऐसे मैंने दो सेग्रीगेट करके रखे हुए हैं। और इसके अलावा धुन वगैरह सब मैं भैरवी, मिश्र भैरवी धुन और पहाड़ी धुन, ये सब जो आ, बाकी औरों से भी मैंने सुना और लाइट म्यूज़िक में भी मैं था और अच्छे अच्छे फ्लूटिस्ट को मैंने सुना और उनसे लाइट म्यूज़िक की जो टेक्निक्स हैं उसको मैंने बोरो की है। सो और फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैंने कर्नाटक संगीत भी मैंने सीखा बेंगलोर में रहते हुए विद्वान आनूर अनंत कृष्ण शर्मा जी से।
हम्म, हम्म।
तो उनकी जो लयकारी होती है, जो बहुत मृदंगम शैली के मेरे गुरु जो हैं, तो उनसे मैंने सीखा। तो ये सब मिला के मैं अपना एक यूनिक मैंने अपना स्टाइल बनाया है। तो कोशिश किया है कि इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स हों जिसको हम कह सकें कि ये एक भारतीय संगीत है।
प्रवीण जी ने अभी किराने घराने का जिक्र किया और मैं कोशिश करता हूं कि जो Raaggiri के सब्सक्राइबर्स नहीं जानते हो उनको जो मुझे थोड़ा बहुत आता है वो बताता चलूं। भारतीय शास्त्रीय संगीत के अलग अलग जो घराने हैं उसमें किराना घराना सबसे प्रतिष्ठित घरानों में से एक है और Pt Bhimsen Joshi से पहले भी उसके संस्थापक सदस्य भले अलग रहे हों, लेकिन Pt Bhimsen Joshi उस घराने की सबसे बड़ी पहचान माने जाते हैं। और उसकी दो बड़ी वजहें थीं, एक तो वो ख्याल गायकी का अपने आप में एक पूरा का पूरा इंस्टीट्यूशन रहे और उसके अलावा वो देश के जो भारत रत्न कलाकार हैं उनमें भी शामिल रहे। प्रवीण भाई, आपने लालच पैदा किया है, लालच शब्द ही मैं इस्तेमाल करूंगा, जो आपने कहा कि आप लोग बांसुरी पर बजाते वक्त लयकारी गायकी अंग को भीमसेन जी को दिमाग में रख के बजाते थे, तो रिक्वेस्ट ये करूंगा कि कोई एक चीज जो आपके जहन में ऐसी हो जो भीमसेन जी की हो आ, और उसको आप बांसुरी से हमें बजा के सुनाएं।
और जैसे उनकी एक खासियत थी, जो तान वो लोग वो गाते थे, सिर्फ दो दो सुर में उनके तान होते थे कभी कभार, you know, उसी में वो आघात दे के उसको गाया करते थे। तो उसी का एक मैं सैंपल आपको सुनाता हूँ।
हम्म। जी जी।
और, अम, अम, अ, वृंदावनी सारंग एक राग है जिन्हों जिसको वो खूब गाते थे, तो जागू अ, जाऊँ मैं तो पे बलिहारी।
हम्म।
तो इसमें जो तान है, तो ये एक उनकी खासियत थी, तान नीचे के स्तर में ऊपर में दो दो ऑक्टेव्स में गाना। तो उसको मैंने कोशिश किया कि बांसुरी पे आ, मुश्किल चीज़ है बांसुरी में उस टाइप के तान बजाना।
प्रवीण जी, एक चीज और, लाइट में आपने दो तीन रागों का जिक्र कर दिया और गलती से आ, मुझे ऐसा मुझे ऐसा लगता है और मैंने सुना है कि जो लाइट में जब बांसुरी हाथ में हो तो पहाड़ी बहुत पॉपुलर राग है, तो पहाड़ी में कुछ थोड़ा सा छोटा सा हमें सुनाइए, फिर बातचीत को आगे बढ़ाते हैं।
<laughs> जी।
क्या बात है। अच्छा प्रवीण जी, मैं दो उपलब्धियों का जिक्र करता हूं आपकी और चाहूंगा कि जब हम इस तरह से बातचीत का मौका मिलता है तो उन उपलब्धियों पर भी बातचीत की जाए। एक तो वो आठ फीट की कोई खास बांसुरी जिसको बजाने वाले आप पहले भारतीय हैं, और दूसरा World Flute Festival जो Argentina में हुआ वहां पर भी बजाने में आप पहले भारतीय रहे जिसको ये आ, मुकाम हासिल हुआ। तो ये जो दोनों उपलब्धियां हैं, इन दोनों उपलब्धियों के बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए।
देखिए, जो आठ फुट ही बांसुरी है जिसको वेस्टर्नर्स ने उसको इजाद उसका इजाद किया और वो उसको contrabass flute कहते हैं। जैसे अभी आपने देखा, ये हमारी रेगुलर बांसुरी है जिसमें हम लोग क्लासिकल बजाते हैं, और ये बांसुरी है जिसमें हम लोग लाइट बजाते हैं या रिकॉर्डिंग्स में इस्तेमाल होती है।
हम्म।
तो ये दोनों एक ही पिच के हैं, सिर्फ ऑक्टेव अलग अलग है, एक नीचे वाला स्तर, एक ऊपर वाला। तो इसी तरह इससे भी अगर नीचे वाले ऑक्टेव में हमको बजाना हो तो बांसुरी और बड़ी लंबी हो जाएगी और छेद और बड़े हो जाएंगे। तो वेस्टर्न फ्लूट मेकर्स ने उसको क्या किया कि इंस्ट्रूमेंट को खड़ा कर दिया और उसकी जो डायमीटर है वो करीब साढ़े चार पाँच इंच डायमीटर वाली पीवीसी और मेटल पाइप बना के फिर उसमें उन्होंने छेद किए हुए हैं और उस पे कीज़ लगे हुए हैं, जैसे क्लारनेट और सैक्सोफोन में होती है। तो इसको खड़े होके बजाना पड़ता है और ये बांसुरी अ, सीधे ऐसे ऊपर जाके फिर ऐसे मुड़ के ऐसे आती है सामने, तो उसको हम लोग अ, खड़े होके उसको हम लोग बजाते हैं।
अच्छा।
तो जब एक्चुअली ये दोनों प्रश्न जो आपने पूछे दोनों कनेक्टेड हैं कि जब मुझे बुलावा आया Argentina Mendoza एक शहर है वहाँ पे, वहाँ पे वो Flute फेस्टिवल वो लोग कर रहे थे, World Flute Festival, जहाँ पे फ्लूट मेकर्स, फ्लूट बजाने वाले और सब तरह के फ्लूट्स वहाँ पे थे। तो वहीं पे मैंने पहली बार वो आठ आठ फुट contrabass flute मैंने देखा। तो वो वो इतना बेस साउंड है उसका। तो एक जैसे वायलिन में होता है ना कि वायलिन, वियोला, चेलो और डबल बास, ऐसे उसका एक फैमिली होता है। अ, तो उसी तरह फ्लूट का भी एक फैमिली है, flu, flute, alto flute, contra flute and all that. तो म, पह- उ- उसी दिन से मैं मु- मुझे उससे अ, अ, म, बहुत मैं प्रभावित हुआ contrabass flute से। फिर मैं जब भारत लौटा तो मैंने कोशिश किया खुद अपनी तरफ से कि एक पीवीसी पाइप जो हम लोग यूज़ करते हैं पानी के लिए वगैरह, तो उसको लेके फिर अ, लेकिन उसके लिए बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ी अ, बनाने के लिए वगैरह। तो इसी बीच में एक मेरे दोस्त हैं जो एम्स्टर्डम में रहते हैं, वे एक बहुत अच्छे फ्लूटिस्ट हैं, नेड। अ, तो वो आ रहे थे भारत पे और वो इंसिडेंटली उनके पास वो था, अ, बांसुरी था और वो खुद बजाते थे। तो वो लेके आए जब उन्होंने कहा कि मैं वापस नहीं ले जाना चाहता क्योंकि मेरा ऑलरेडी बैगेज ज़्यादा हुआ है, तो ऐसे please give it to me, मैं मैं उससे ख़रीदना चाहूँगा। तो उससे उनसे मैंने लिया, फिर दो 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 साल मैंने उसके ऊपर रियाज़ किया और उसके बाद फिर मैं अ, हमारे भारतीय शास्त्रीय संगीत के जो राग हैं तो उसमें मैं अ, मैंने परफॉर्म किया और हमारे प्रेसिडेंट उस उस टाइम के प्रेसिडेंट कलाम साहब, उन्होंने उसको इनाग्रेट किया। पहला कॉन्सर्ट मेरा दिल्ली में हुआ उस, तो उसमें मैंने राग यमन बजाया था। तो मुझे वो शौक है कि बांसुरी और फ्लूट फैमिली जो है ये विंड इंस्ट्रूमेंट्स उसको कलेक्ट करने का। तो मुझे मेरे पास अमेरिकन नेटिव अमेरिकन फ्लूट्स हैं, शाको जापानीज फ्लूट हैं, चाइनीज़ हैं और अ, सारे मतलब लैटिन अमेरिकन फ्लूट्स, केना जिसको कहते हैं वो, और बैम्बू सैक्सोफोन, ऐसे काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट्स मैं कलेक्ट करके रखता हूँ मेरे पास, मुझे शौक है।
हम्म।
तो ये आठ फुटी बांसुरी भी मैंने अ, उसको <laughs> खरीद लिया, उसको के बजाया। उसको डबल सांस देना पड़ता है, जितना सांस हम इसमें डालते हैं उसे कई गुना ज़्यादा सांस उसमें भरना पड़ता है और उसको खड़े होके बजाना पड़ता है। और वो क्योंकि वो इतना बास साउंड है उसका, तो उसको हर जगह हर कॉन्सर्ट में हम लोग उसको इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, तो उसके लिए एक प्रॉपर साउंड सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है। और, और सुनने वाले भी उनको अ, सब लोगों को पसंद नहीं आएगा क्योंकि वो साउंड इतना लो है। जैसे बेस गिटार पे अगर आप सुने तो उस टाइप के फ्रीक्वेंसीज उसमें आते हैं, तो कुछ ही लोगों को वो पसंद आता है। तो मैं मैं अपने फ्यूजन कॉन्सर्ट्स में ही उसको यूज़ करता हूँ।
आपने आ, कलाम साहब का जिक्र किया तो मुझे लगता है कि फिर छोटा सा एक इनपुट मेरी तरफ से, आ, कलाम साहब कर्नाटक संगीत के बहुत ही आ, बड़े शौकीन थे और ना सिर्फ शौकीन थे बल्कि उन्होंने बाकायदा हैदराबाद में श्रीमती कल्याणी जी से रुद्र वीणा की तालीम ली थी। तो देश के इतने महत्वपूर्ण पद पर बैठे व्यक्ति के अंदर का जो संगीत प्रेम था वो कई मौकों पर हमको झलका दिखाई दिया और जैसा आपने कहा कि आपने भी आ, उनके सामने कार्यक्रम किए थे। आ, कुछ और कार्यक्रमों की तरफ चलते हैं प्रवीण जी और जुगलबंदियों पे चलते हैं जहां से दरअसल हमने इंटरव्यू की शुरुआत की थी, चाहे वो कादरी गोपाल नाथ साहब के साथ हो, चाहे विश्वमोहन भट्ट जी के साथ हो, चाहे जाकिर भाई के साथ हो। जब आप संगत करते हैं और इतने बड़े कलाकारों के साथ संगत करते हैं, किस तरह का फीडबैक मिलता है, कितना इनकरेजिंग होता है, क्या कुछ नया सीखने को मिलता है, इन सब पर थोड़ा सा बताइए हमें।
देखिए, जब कर्नाटिक म्यूजिशियंस के साथ बजाने का मौका मिलता है तो इट्स ऑलवेज एक तरफ से क्या कहते हैं कि लोग भी उसको उसी तरह देखते हैं कि अ, किसका पलड़ा भारी है। लेकिन हम जब अ, अ, जितने भी आर्टिस्ट के साथ मैंने बजाया, ये, ये एक तरह से संवाद रहा है, एक कन्वर्सेशन रहा है कि एक ही राग के अ, दो अलग-अलग पहलुओं कि उनके, उनके स्टाइल में वो लोग कुछ प्रेजेंट करेंगे, फिर हम लोग करेंगे। तो अ, मेरी ये खुशकिस्मती रही है कि मैंने बहुत सारे क- कर्नाटक अ, शैली के म्यूजिशियंस के साथ अ, बजाया है। उसमें अग्रगण्य अ, कदरी जो तो हैं ही हैं, साथ ही साथ यहाँ के हमारे कर्नाटक के मैसूर मंजुनाथ हैं, मैसूर नागराज हैं, कुमरेश जी हैं, गणेश अ, कुमरेश जी की वाइफ जयंती कुमरेश जी हैं जो वीणा बजाती हैं। और मेरे अपने अ, यहाँ के जो मेरे रेगुलर पार्टनर है मिस्टर प्राणेश, वो भी फ्लूट बजाते हैं। तो इनके सब, इन सब के साथ मैंने जब भी बजाया तो अ, कुछ ना कुछ सीखने को तो मिला ज़रूर, क्योंकि कर्नाटक म्यूज़िक, म्यूज़िक एक बहुत ही साइंटिफिकली इवॉल्व्ड म्यूज़िक सिस्टम है कि अ, चाहे राग हो या ताल हो, उनका एक अलग अ, मतलब एक छाप है। तो हिंदुस्तानी में थोड़ा हम हमारा आ, हमारे संगीत में थोड़ा लिबर्टी ज़्यादा है। हम लोग अ, जैसे आलाप में हम खो जाते हैं तो कभी-कभी 30-40 मिनट तक वो आलाप में ही अ, लगे रहते हैं। लेकिन जब उनके साथ बैठते हैं तो उसको कैसे कंडेंस किया जाए, उसको कैसे छोटा किया जाए ताकि दोनों के संगीत के द्वारा एक बृहत, एक बड़ा सा पेंटिंग बनाया जाए और पूरे संगीत को एक करके हम लोग कैसे दिखाएं, यही हमारी कोशिश रहती है। तो इंकरेजमेंट तो बहुत मिलता है। जैसे अ, विश्वमोहन भट्ट जी के साथ अ, मैं बजाता हूँ तो काफ़ी कुछ उनके इंस्ट्रूमेंट के तो थ्रू वो जो एक्सप्रेस करते हैं उसको कैप्चर करने की कोशिश मैं करता हूँ। और बाल मुरली कृष्ण जी जो एक बहुत बड़े कर्नाटक संगीतकार थे, तो उनके साथ मैंने शेयर स्टेज शेयर किया। और उस्ताद ज़ाकिर हुसैन जी भी थे उस उस कॉन्सर्ट में। तो मैं सिर्फ उन दोनों को देख देख के मैंने काफ़ी बातें सीखी। कोई रिहर्सल नहीं, कोई डिस्कशन नहीं। मैंने दो तीन बार जाके भी पूछा कि पंडित जी आप क्या गाने वाले हैं, तो बोले देखते हैं भगवान गवाएगा। और स्टेज पे उन्होंने ऐसे ही वो चालू किया और ऐसा लग रहा था कि वो बरसों से दोनों एक एक साथ गाना बजाना कर रहे हैं। हालांकि जाकिर भाई उसी दिन वो बाहर से आए थे और वो स्टेज पे ही डायरेक्टली मिले, और उन दोनों को देख के उनको फॉलो भी करना था मुझे, तो बहुत ही मतलब एक तरह से चैलेंजिंग भी था और बहुत कुछ सीखने को मिला। और जिसको कहते हैं ना दिव्य दर्शन, भगवान के दर्शन जैसे हो जाते हैं, तो उसी उस उसी टाइप का एक माहौल उस दिन मुझे वहाँ पे मिला, क्योंकि वो एक दूसरे को ना देखते हुए भी वो एक दूसरे के मन को समझने की कोशिश कर रहे थे। और जाकिर भाई जो भी बजा रहे हैं उसको वो समझ के पहले ही वो वाह बोल रहे हैं, कि उनको उनको पता चल गया कि ये तिहाई आएगी सम पे, हम लोग गिन रहे हैं कि क्या हो रहा है। और जाकिर भाई भी जब मैं बजा रहा हूँ तो पहले ही वो बोल रहे हैं शाबाश। तो तो ये ये they are in in the next zone कि ये मतलब वो उनका एक सोच और वो जो उनकी जो पहुंच है उनका, इट इज़ इनकम्पेरेबल. तो ऐसे जब एक्सपीरियंसेस आ जाते हैं जीवन में तो एक तरफ से जीवन सफल हो जाता है, और उसके साथ ही साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है कि अभी हम लोगों को भी अ, और मेहनत करना है। हम लोग जो सोच रहे थे कि हाँ हमको आ गया यमन, फिर उस दिन पता लगता है यमन का छोटा सा हिस्सा हम लोगों ने सीखा है, अभी बहुत कुछ करना है। तो ये चीज़ है, बस यही हम हर हर जुगलबंदी में, हर कोलैबोरेशन में मैंने यही सीखा कि इसका कोई अंत नहीं है, इसको करते ही रहना है, करते ही रहना है जीवन भर।
पिछले हफ्ते उस्ताद फजल कुरैशी साहब से बात हो रही थी और वो यही बात कह रहे थे जो आप अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे, कह रहे थे हम लोग पूछते हैं जाकिर भाई बता तो दीजिए क्या बजाना है स्टेज पे, कहते हैं कुछ नहीं बजा लेंगे, कहते हैं हम लोग सस्पेंस में ही रह जाते हैं क्या बजाएंगे, हम लोग की को डर भी लगता रहता है, और वो वहां जाके कहते हैं अच्छा ऐसा करते हैं ये बजा लेते हैं, तो कहते हैं कभी बताते ही नहीं है। तो <laughs> वो शिकायत उनके अपने भाई कह लीजिए, उनके शिष्य जैसे हैं, तो उनके घर में भी है। अच्छा प्रवीण जी, एक चीज और बताइए, बांसुरी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो फिल्मों में भी बहुत यूज हुआ है, मतलब मेरे ख्याल से one of the most popular instrument in film music is bansuri. Pandit Hariprasad Chaurasia ji की तो शिवहरि की जोड़ी से हम सभी वाकिफ भी हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा वर्ग ऐसा भी है जो इस बात की आलोचना करता है, जब कोई पक्का हुआ शास्त्रीय कलाकार जाकर फिल्मों में बजाता है तो वो उसको एक दूसरे नजरिए से भी देखा जाता है। आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, मैंने अ, मेरी जो अ, छोटी मेरी एक ये है जर्नी रही है, इसमें मैंने एक चीज़ सम, सम, जानी है, एक चीज़ मैंने समझी है कि सुर सुर ही संगीत है, सुर ही ईश्वर है, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, भजन हो, कव्वाली हो, सूफी हो, फिल्मी गाना हो, जिसमें मेलोडी हो, जो चीज़ आपके हृदय को छू सकती है, अगर वो बात है तो वो कोई भी जॉनर हो, चाहे वो रास्ते पे गाने वाले हों या महफिल में गाने वाले हों, अगर दिल को छूने वाली बात है और सुर, सच्चा सुर वो बजा रहे हैं, गा रहे हैं, तो उसमें कोई आपत्ति नहीं है। चाहे वो आप, जैसे मेरा ही केस ले लीजिए, मैंने घंटों मैंने शास्त्रीय संगीत का रियाज़ किया, काफ़ी राग मैंने प्रैक्टिस किया पिताजी के साथ, मेरे यहाँ के आनूर आनंद कृष्ण शर्मा जी के साथ काफ़ी समय गुजारा मैंने शास्त्रीय संगीत में। लेकिन जब बात आती है लाइवलीहुड की, तो कभी-कभार हमको ये रिकॉर्डिंग का जो ये है माहौल है, उसमें भी हमको सक्रिय होना पड़ता है वहाँ से भी, क्योंकि वहाँ पे ऑफ कोर्स वहाँ वहाँ का ये माहौल अलग है, लेकिन वहाँ पे भी सुर है, वहाँ पे भी लय है। आप अगर अच्छा गाना एक यमन का के बेस के ऊपर कोई गाना आप बहुत सुरीला अगर आप बजा रहे हैं और आपको उसी दिन वहाँ पे आपको पैसे भी मिल रहे हैं और काफ़ी नाम भी आपका हो रहा है, तो उसमें गलत क्या है? तो मैं नहीं समझ सकता कि जैसे मैंने कहा, लेकिन हाँ ये ज़रूर स्पेशली यंगस्टर्स को ये ध्यान रखना चाहिए कि जब तक आपकी एक एक तरह से पढ़ाई पूरी ना हो जाए शास्त्रीय संगीत में, जब जब तक आपके शिक्षण आपका शिक्षण हो पूरा और जब तक आपके गुरु नहीं कहे कि आप अब अभी आप जा सकते हो बाहर, आप कोलैबोरेशन कर सकते हो, आप फ्यूजन कर सकते हो या फिल्म फिल्म सॉन्ग्स या स्टूडियो रिकॉर्डिंग्स पर जा सकते हो, तो उस टाइम तक आपको सिर्फ शास्त्रीय संगीत पर ही ध्यान देना चाहिए। और क्योंकि मेरा वो पच्चीस तीस साल का मेरा वो जर्नी हो चुका था, तो इसीलिए मैंने वो चुना कि मैं अभी कमर्शियल में भी अपना काम करूँगा और वहाँ से भी एक तो लाइवलीहुड के लिए भी, पैसा कमाने के लिए भी वो आसान पड़ता है। अब उसमें मेहनत तो अलग है ही, क्योंकि अलग बहुत सारे फ्लूट्स रखने पड़ते हैं और अलग अलग म्यूज़िक डायरेक्टर्स के अंडर में काम करना पड़ता है, वो बात को समझ के, फिल्म को देख के फिर उसके हिसाब से आपको अपनी पीसेस कंपोज करनी पड़ती है। और जब गाना कंपोज करते हैं तो सिचुएशन को समझ के करना पड़ता है। देर आर लॉट ऑफ क्या कहते हैं, एजेस को हमको कट करना पड़ता है। एक ही राग में हम पूरा गाना नहीं बना सकते और राग को मिश्र करना पड़ता है और कभी कभार पाश्चात्य संगीत का भी बहुत सहारा लेना पड़ता है। लेकिन इन सब के होते हुए भी जब तक आप मेलोडी को बरकरार रखेंगे, हमारे सिस्टम को जो वैल्यूज़ हैं, जिसमें क्या कहते हैं कि दिल को छूने वाली बात जब तक आप रख के उसके उसके इर्द गिर्द अगर आप फ्यूजन करें या कोई और फोक स्टाइल हो या फिल्म स्टाइल हो, जो भी आप उस पर लेपन लगाएं तो मेरे ख्याल में वो ठीक है, as long as you are firmly rooted, मतलब आपके फाउंडेशन ठीक हो तो उसके ऊपर इमारत कुछ भी आप बना सकते हैं।
मतलब टी ट्वेंटी खेलिए लेकिन टेस्ट क्रिकेट की समझ पूरी बरकरार रहनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, टेक्निक्स ठीक हो तो फिर कोई भी <laughs> मैच हो।
अच्छा प्रवीण जी, आपकी हिंदी कैसे इतनी अच्छी है?
हाँ, ये इसीलिए क्योंकि आ, पिताजी का ट्रांसफरेबल जॉब था तो हम काफ़ी साल हैदराबाद में भी थे और फिर साल हम लोग दिल्ली में भी थे। और हैदराबाद में ऑफ कोर्स तेलुगु तो अ, तेलुगु भी हम लोग बात करते हैं। अ, मैंने अ, स्कूल में वगैरह सब तेलुगु में ही बात किया। हालांकि मैं म, मेरी मातृभाषा कन्नड़ा है और हम घर पे कन्नड़ा बोलते हैं, लेकिन मैं हैदराबाद में था इसलिए उर्दू और हिंदी की अ, मेरी अ, क्या कहते हैं मेरी और मैं बेसिकली मुझे भाषाओं से अ, प्रेम है और सीखने का मैं कोशिश करता हूँ। अभी कुछ साल से मैं कोलकाता ज़्यादा प्रोग्राम्स पे जाने जा रहा हूँ तो थोड़ा बंगाली सीखने की कोशिश कर रहा हूँ। <laughs> और हम लोग गोवा में थे इसीलिए मराठी बोलता हूँ। दिल्ली में था है तो थोड़ी बहुत अ, हिंदी मेरी ठीक ठाक है मतलब।
तो बस अब इस इंटरव्यू को खत्म करें उससे पहले एक आखिरी जो फरमाइश या गुजारिश कह लें वो सेमी क्लासिकल की करूंगा, और सेमी क्लासिकल में भी अगर कोई गजल आपके दिल के करीब हो, उसका मुखड़ा और एक आध शेर, एक आध अंतरा कुछ, या कुछ अगर आप उपशास्त्रीय में कोई और चीज सुनाना चाहते हो तो उसमें भी आपका स्वागत है।
अ, मैं उपशास्त्रीय संगीत में अ, जब हम गायकी अंग की बात कर रहे थे तो काफ़ी सारे उपशास्त्रीय संगीत के विभाग हैं, जैसे टप्पा है, ठुमरी है, दादरा है, होरी, चैती। तो अ, मैं एक ठुमरी सुनाता हूँ मिश्र खमाज में, कौन गली गयो शाम।
क्या बात है, बहुत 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 धन्यवाद, आपने समय निकाला। और दिलचस्प बात यह है कि हम इतने समय से इंटरव्यू सीरीज जो कर रहे थे उसमें ये पहला <laughs> इंटरव्यू ऐसा रिकॉर्ड हुआ है जहां हम लोग सब कुछ सीधे सीधे आमने सामने बातचीत कर रहे हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत सारा धन्यवाद। आप यूं ही जो मिठास है वो बांसुरी की कायम रहे, यूं ही आपकी जो है सहजता वो कायम रहे, और सीखने सिखाने का सिलसिला तो खैर कायम रहेगा ही रहेगा, वो तो बचपन से आप में वो संस्कार डाले गए हैं। प्रवीण भाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, जी। धन्यवाद जी, नमस्कार।